19 फरवरी के लिए सोशल साइंस का देख सकते हैं दोस्तों, सेट सी का ओरिजिनल question paper out हो चुका है प्रथम पाली के लिए। देख सकते हैं दोस्तों, फर्स्ट सिटिंग वाला इसको पूरा रट लेना है, आउट हो चुका है, रातों रात पूरा रट लेना है दोस्तों, पूरा रट के जाना है, यही पेपर आएगा आपके एग्जाम में। चलिए फटाफट हम सबका आंसर बता देते हैं दोस्तों, वायरल हो चुका है पेपर। देखिए एक से अस्सी तक ऑब्जेक्टिव आएगा, जिसमें चालीस ऑब्जेक्टिव का आपको आंसर देना है, पूरा रट के जाइए, यही ओरिजिनल question paper है। देखिए ओरिजिनल है ना, ओरिजिनल है 2024 का, देखिए है ना 2024 लिखा हुआ है ना, ओरिजिनल है, पूरा रट के जाना है, इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं आएगा। पहला प्रश्न कर रहा है, बिहार में प्राय कैसी मिट्टी पाई जाती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका अस्सी हो जाएगा, जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, ठीक ना, याद कर लेना, बिहार में प्राय जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। ओरिजिनल question paper है, पूरा रट लेना है। दो नंबर का रहा है, आयुर्वेद का जनक किन्हें कहा जाता है? राइट आंसर चरक होगा, बी राइट आंसर हो जाएगा, पूरा रट लीजिए, वह आउट हो चुका है पेपर, रातों रात पूरा रट के जाना है, इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं आएगा। तीन नंबर का रहा है, बिहार में कितने प्रतिशत क्षेत्र में वन है? तो वह सात प्रतिशत, डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, चार नंबर का रहा है, निम्न में से कौन लोह युक्त खनिज का उदाहरण है? तो राइट आंसर आपका आ, मेग, मैग्नेटाइट हो जाएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा, पूरा रट लीजिए, आउट हो चुका है पेपर। चलिए अगला प्रश्न पाँच नंबर का है, सबसे घटिया कोयला है, तो वह आपका पीट हो जाएगा, डी राइट आंसर हो जाएगा, सबसे घटिया कोयला है। ठीक, अगर पूछे कि सबसे बढ़िया कोयला कौन है तो एंथ्रासाइट होता है सबसे बढ़िया, ठीक ना, लेकिन सबसे घटिया कौन होता है तो पीट होता है, याद रखिएगा। चलिए छः नंबर प्रश्न का रहा है, निम्न में से कौन रोपण फसल नहीं है? राइट आंसर रबर हो जाएगा, रबर को रोपा नहीं जाता है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, अगला प्रश्न अगला प्रश्न आपका कर रहा है सात नंबर, भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल कौन है? तो इसका राइट आंसर सात का धान हो जाएगा, डी डी राइट आंसर हो जाएगा, पूरा रट लीजिए, आउट हो चुका है पेपर। चलिए फर्स्ट सीटिंग वाले पूरा रट के जाना है, यही पेपर आएगा उन्नीस फरवरी को। आठ नंबर प्रश्न कर रहा है, बिहार में कितना प्रतिशत कृषि क्षेत्र है? तो वह आपका अस्सी प्रतिशत, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नौ नंबर प्रश्न कर रहा है, भारत में सबसे लंबा बांध है, तो यह आपका हीराकुंड बांध है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद कर लीजिए, यही प्रश्न आएगा आपके एग्जाम में। दस नंबर का रहा है, किस खनिज को उद्योगों की जननी कहा जाता है? राइट आंसर सी हो जाए, सॉरी सी हो जाएगा, लोहा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, अगला प्रश्न आपका ग्यारह नंबर का है, सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन सा है? तो वह आपका एंथ्रासाइट हो जाएगा। देखिए अभी तुरंत बताए सबसे बढ़िया कोयला या सबसे आ, जो है सर्वोत्तम वह एंथ्रासाइट हो जाएगा, ठीक ना। और सबसे घटिया कौन होगा? पीट होगा। अगर घटिया पूछे तो पीट होगा, चलिए बढ़िया पूछे तो एंथ्रासाइट होगा, ठीक, एंथ्रासाइट। चलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आउट हो चुका है पेपर। बारह नंबर में कह रहा है गंडक परियोजना है, गंडक परियोजना है तो वह हो जाएगा वाल्मीकि नगर में, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तेरह नंबर प्रश्न, तेरह नंबर प्रश्न कर रहा है निम्न राज्यों में से किसमें सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो राइट आंसर ये हो जाएगा मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए चौदह नंबर कह रहा है कहलगांव तापीय विद्युत परियोजना है, राइट आंसर ए हो जाएगा भागलपुर जिला में, भागलपुर जिला में। चलिए पूरा रट लेना है, आउट हो चुका है पेपर। चलिए पंद्रह नंबर का है सूखे के लिए उत्तरदायी कारक है, तो वह आपका है वर्षा की कमी, अगर वर्षा ही नहीं होगा तो सूखा तो अवश्य होगा। चलिए सोलह नंबर का है बिहार में कौन बाढ़ प्रवण क्षेत्र है? तो वह आपका हो जाएगा उत्तर बिहार, डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर का है एशिया और यूरोप के बीच कौन प्राचीन स्थल व्यापारिक मार्ग था? तो राइट आंसर हो जाएगा रेशम मार्ग, रेशम मार्ग याद कर लीजिएगा, रेशम मार्ग, सॉरी सॉरी रेशम मार्ग, ठीक ना, रेशम मार्ग, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्रह का। अठारह का रहा चौरी चौरा कांड के बाद गांधी जी ने निम्नलिखित में से किस आंदोलन को बंद कर दिया? तो राइट आंसर हो जाएगा असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन को बंद कर दिया, सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उन्नीस नंबर का अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? वह आपका हो जाएगा एक मई को, याद कर लीजिए एक मई को, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बीस नंबर प्रश्न करा वर्तमान में भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश है? तो वह आपका हो जाएगा आठ, सी राइट आंसर हो जाएगा, याद कर लीजिए। चलिए इक्कीस नंबर का रहा है कि सूचना का अधिकार संबंधी कानून कब पारित हुआ? राइट आंसर इसका हो जाएगा 2005, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए बाईस नंबर, बाईस नंबर कह रहा है कि किसने कहा था लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा तथा जनता के लिए शासन है? राइट आंसर हो जाएगा Abraham Lincoln, B right answer हो जाएगा अब्राहम लिंकन, लिंकन याद कर लीजिए पूरा, यही सब प्रश्न आएगा आपके एग्जाम में। चलिए फर्स्ट सीटिंग वाले पूरा रट के जाना है। तेईस नंबर प्रश्न कर रहा है पंचायती राज संस्थाओं का संवैधानिक दर्जा किस संविधान संशोधन से प्राप्त हुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा तिहत्तरवां, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। चौबीस नंबर का है भारत में लोकतंत्र की सफलता में क्या बाधा है? तो वह आपका हो जाएगा इनमें से सभी, यानी वो शिक्षा, गरीबी, बेरोजगारी। चलिए तीनों जो है लोकतंत्र की सफलता में बाधा डालता है, ठीक ना। चलिए 25 नंबर का रहा है तीन कठिया प्रणाली किन पर लागू थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसानों पर, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए 26 नंबर का रहा है जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने किस समिति का गठन किया था? तो राइट आंसर ए हो जाएगा हंटर समिति। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, 27 नंबर का रहा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म स्थान कहाँ है? तो 27 का राइट आंसर बिहार हो जाएगा बी। चलिए अगला प्रश्न 28 का रहा है ककोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? यह तो अपना बिहार है तो आपको पता ही होगा, नवादा में स्थित है। बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, 29 नंबर का रहा है किस देश की सीमा बिहार से जुड़ी है? यह सबको पता होगा, वह नेपाल है। नेपाल ए राइट आंसर हो जाएगा, बिहार से जुड़ा हुआ है। चलिए 30 नंबर का रहा है गठबंधन की सरकार बनाने के लिए किस प्रकार की दलीय व्यवस्था की जरूरत है? राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, बहुदलीय व्यवस्था। चलिए अगला प्रश्न इकतीस नंबर कह रहा है भारतीय जनता पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर आपका हो जाएगा Atal Bihari Vajpayee, D right answer हो जाएगा। चलिए बत्तीस नंबर का रहा है भारत में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कब हुई? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा उन्नीस सौ पचहत्तर, बी राइट आंसर। चलिए तैंतीस नंबर का रहा है भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को कहते हैं। तो राइट आंसर अधिक केंद्र हो जाएगा, बी राइट आंसर याद कर लीजिए, यही सब प्रश्न आएगा। चौंतीस नंबर का रहा सुनामी संबंधित है, राइट आंसर सी हो जाएगा समुद्र से। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब नहीं करते हैं। पैंतीस नंबर का रहा है मलबे के नीचे दबे लोगों का पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग उपयोग होता है? इसका आंसर सबको पता होगा, वह infrared camera, C right answer हो जाएगा इंफ्रारेड कैमरा, याद कर लीजिए। चलिए छत्तीस नंबर प्रश्न, छत्तीस नंबर का रहा है कि निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है? कौन प्राकृतिक आपदा है? वह हो जाएगा भूकंप। भूकंप प्राकृतिक आपदा है। बाकी आग लगना यह मानव द्वारा है, ठीक ना, प्राकृतिक नहीं है। बम विस्फोट भी मानव करते हैं, रासायनिक दुर्घटना भी मानव द्वारा होता है, लेकिन भूकंप जो है वह प्राकृतिक है। भूकंप और बाढ़, भूकंप और बाढ़ आपको दिखे तो वह प्राकृतिक है, ठीक ना। चलिए सैंतीस नंबर का रहा है निम्न में से कौन खरीफ की फसल है? तो राइट आंसर सैंतीस का डी हो जाएगा धान, ठीक ना, खरीफ फसल। रबी फसल होता है गेहूं, याद कर लीजिएगा, खरीफ फसल पूछे तो वह धान हो जाएगा। चलिए अड़तीस का रहा है ऑपरेशन फ्लड क्या है? तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा डेयरी विकास। चलिए उनचालीस नंबर का रहा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई? तो वह आपका 1935 ईस्वी में हुआ था। बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चालीस नंबर का रहा भारत में पहली सूती मिल कहाँ स्थापित की गई? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा कोलकाता। डी राइट आंसर हो जाएगा, याद कर लीजिए, यही सब प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। इकतालीस नंबर प्रश्न कह रहा है, कह रहा है कि भारत में राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? वह आपका हो जाएगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन C S O. A right answer हो जाएगा, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा है बयालीस में, कह रहा है निम्नलिखित निम्न में से कौन पिछड़ा राज्य है? यह सबको पता होगा, बिहार जो है पिछड़ा राज्य है। चलिए डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तैतालीस का रहा आर्थिक क्रियाओं का क्या उद्देश्य है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा जीवी जीविकोपार्जन, ठीक ना, जीविकोपार्जन यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपका चौवालीस नंबर का रहा है, भारत की राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान किसने लगाया? डी हो जाएगा दादा भाई नौरे नौ नौरोजी। डी राइट आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। देखिए पैंतालीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहा है दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाली संस्था कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Bhumi Vikas bank. B right answer हो जाएगा, पूरा रट लीजिए, यही आएगा आपके एग्जाम में। छियालीस नंबर का रहा है उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर पंद्रह मार्च हो जाएगा। बी राइट आंसर पूरा याद कर लीजिए, यही सब क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में। सैंतालीस नंबर प्रश्न का रहा है पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो राइट आंसर डी हो जाएगा अधिक सिंचाई। चलिए अड़तालीस नंबर का रहा है कि सौ पानी कृषि प्रचलित है, राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड में। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। उनचास नंबर का रहा है बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? कहाँ है रज्जू मार्ग? राजगीर में है। बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए पचास नंबर देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहा है कि सासाराम नगर का विकास कब हुआ था? कब हुआ था? तो मध्य युग में हुआ था। ए राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इक्यावन नंबर का रहा है गोविंद सागर कृत्रिम जलाशय संबंधित है, राइट आंसर सी हो जाएगा भाखरा भाखरा नांगल बांध से। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए बावन नंबर कह रहा है सर्वाधिक भूस्खलन भूस्खलन प्रवण राज्य है, तो वह हो जाएगा उत्तराखंड। ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तिरपन का रहा है बिहार का कौन सा भाग सर्वाधिक सूखा प्रवण है? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा दक्षिण बिहार। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए।
चौवन नंबर प्रश्न कर रहा है कि कि 1871 में कौन सी संधि हुई थी? कौन सी संधि हुई थी? तो फ्रैंकफर्ट फ्रैंकफर्ट की फ्रैंकफर्ट की संधि, ठीक है ना, ये राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पचपन नंबर, पचपन नंबर का रहा है कि 1830 की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ? तो वह हो जाएगा संवैधानिक, संवैधानिक राजतंत्र। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा पचपन का। छप्पन नंबर का रहा है कि रूस की बोल बोल्शेविक, रूस की बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा लेनिन ने किया, सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न संतावन नंबर का रहा है, निम्नांकित में कौन संचार सेवाओं का अंग है? तो राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, जैसे समाचार पत्र, टेलीफोन, टेलीविजन, इनमें से सभी डायरेक्ट मार देना है, सभी जो है संचार का सेवा है। चलिए अंठावन नंबर का है, मानवीय पूंजी निर्माण का मुख्य घटक है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा, स्वस्थ सेवाएं, आवास, शिक्षा एवं प्रशिक्षण, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उनसठ नंबर प्रश्न कर रहा है, वैश्वीकरण का क्या अर्थ है? तो राइट आंसर सी हो जाएगा, वैश्विक विश्व अर्थव्यवस्था से समन्वय। चलिए अगला प्रश्न आपका साठ नंबर का रहा है, अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से हरित क्रांति संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा प्राथमिक क्षेत्र, ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए क्या पूछा है। इकसठ नंबर का रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान भारत में मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है? तो राइट आंसर हो जाएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यहीं से मुद्रा जारी होता है भारत में, पैसा, पैसा जिसे कहते हैं रुपया। चलिए बासठ नंबर का रहा है, बिहार राज्य है, बिहार राज्य है कृषि प्रधान, बिहार में ज़्यादा कृषि हुआ करता है। चलिए तिरसठ का रहा है कि निम्नांकित में कौन हमारे रहन सहन के स्तर को प्रभावित करता है? तो वह हो जाएगा सी, प्रति व्यक्ति आय, ठीक है ना, क्योंकि जितना पैसा होगा उतना रहन सहन में बदलाव होगा। चलिए चौंसठ नंबर का रहा है, बिहार में कितने जिले हैं? तो सभी को पता होगा कि अड़तीस जिले हैं बिहार में, डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पैंसठ नंबर, पैंसठ नंबर का रहा है, संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो राइट आंसर हो जाएगा Jayaprakash Narayan, D right answer हो जाएगा पैंसठ का। चलिए छियासठ नंबर का रहा है, बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ? वह आपका उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में स्वतंत्र हुआ था। चलिए सड़सठ नंबर का रहा है, भारत में किस राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज की शुरुआत हुई? सड़सठ का राइट आंसर ये हो जाएगा राजस्थान। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, अड़सठ का रहा है कि निम्नलिखित में से कौन केंद्र शासित प्रदेश है? शासित प्रदेश है तो चंडीगढ़, सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न उनहत्तर नंबर कह रहा है संघ सरकार का उदाहरण है, तो राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका, ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सत्तर नंबर का है भारत का केंद्रीय बैंक कौन है? तो वह आपका हो जाएगा Reserve Bank of India, C right answer. चलिए इकहत्तर नंबर का है कृषि उत्पादों को के मान मानकीकरण के लिए किस मानक का प्रयोग किया जाता है? तो वह हो जाएगा बी एग मार्क, ठीक ना, बी हो जाएगा। चलिए बहत्तर का है निम्न में से कौन प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित है? तो वह हो जाएगा सी कृषि क्षेत्र। चलिए अगला प्रश्न तिहत्तर का है जर्मनी के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी था? तो हो जाएगा बिस्मार्क, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चौहत्तर का है फ्रैंकफर्ट की संधि किस वर्ष हुई थी? तो राइट आंसर डी हो जाएगा अठारह सौ इकहत्तर में। चलिए अगला प्रश्न पचहत्तर का है सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? हो जाएगा हैम Humphry Davy, A right answer हो जाएगा हम हम्फ्री डेवी। चलिए छिहत्तर का है भारत छोड़ो आंदोलन का प्रसिद्ध नारा क्या था? तो वह हो जाएगा करो या मरो, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सतहत्तर का है कि समाजवादियों की बाइबिल किसे कहा जाता है? तो वह हो जाएगा बी दास कैपिटल। चलिए अगला प्रश्न अठहत्तर का है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर बी हो जाएगा अठारह सौ पचासी में। सत उनासी नंबर का है गांधी जी ने भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा चंपारण में किया था। चलिए अस्सी नंबर का है मुद्रण का आविष्कार कहाँ हुआ? तो वह हो जाएगा चीन में हुआ, सी राइट आंसर। आप लोग अस्सी में अस्सी रट के जाइए, इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं आएगा। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए।